हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग. मैं अशोक और आप सबका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल एक ऑफिशियल stenography सीरीज़ में। दोस्तों, आज मैं आपके लिए dictation 70 शब्द प्रति मिनट लेके आया हूँ। दोस्तों, dictation के साथ साथ आपको विराम चिन्ह, कोमा और शब्द शुद्धि के बारे में भी बताया जाएगा। दोस्तों, यह dictation राजस्थान high court, विधानसभा, SSC, SSB, BSF, CRPF, CISF, ITBP, NTPC, railway और भी ऐसे बहुत सारे डिपार्टमेंट हैं जिनमें यह डिक्टेट की जाती हैं। दोस्तों, आप लोग अगर हमारे यूट्यूब चैनल पे नए हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि प्रतिदिन आपको नई नई dictation मिल सके। दोस्तों, आप लोग अगर स्टेनो सीखना चाहते हैं तो इसके लिए मैंने वीडियो बना रखे हैं, आप लोग वीडियो देख सकते हैं। तो दोस्तों, चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
dictation स्टार्ट होगी तीन सेकंड बाद। स्टार्ट। समय की पहचान करके जो लगातार मेहनत करता रहता है कोमा वही एक दिन कामयाबी के शिखर पर पहुंचता है विराम। समय का सही उपयोग ही समय प्रबंधन कहलाता है विराम। जब समय प्रबंधन की बात आती है तो आपको स्वयं का प्रबंधन करना होता है। समय प्रबंधन का उद्देश्य आपको व्यवस्थित और नियंत्रित रखना होता है विराम। इतना बोझ अपने ऊपर न रखें कि उसे लेकर चलना आपके लिए मुश्किल हो जाए विराम। फिर भी अगर आप समय का प्रबंधन कर रहे हैं कोमा तब एक शब्द न का प्रयोग प्राय बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है विराम। खासकर उस समय जब आपको काम करना है और आपके दोस्त आपको अपने साथ बाहर ले जाना चाहते हैं या फिर आपसे मोबाइल पर घंटों बात करना चाह रहे हों विराम। ऐसी स्थिति में विनम्रतापूर्वक न बोलने की आदत डालें विराम। अपनी पढ़ाई से जुड़ी प्राथमिकता सूची तो आप अभी कॉमा इसी वक्त तैयार कर लें कॉमा जिसमें आप शिक्षा कॉमा करियर कॉमा परिवार कॉमा सामाजिक जीवन जैसे पहलुओं को शामिल कर सकते हैं विराम। अब शुरू कहाँ से किया जाए, थ्योरी से या प्रैक्टिकल से, वही आपकी साप्ताहिक और मासिक कार्य सारणी और समय प्रबंधन की भूमिका महत्वपूर्ण हो जाती है विराम। अपने अध्ययन कक्ष में चीज़ों को कुछ इस तरह व्यवस्थित करके रखें कि जब भी आपको किसी चीज़ की ज़रूरत पड़े वह आपको आसानी से मिल जाए विराम। विभिन्न विषय जो आपको पढ़ने हैं कॉमा उनकी एक सूची बनाएं कॉमा जिसमें अलग अलग विषय को ज़रूरत के अनुसार प्राथमिकता दें विराम। अगर आप पहले से यह तय करके नहीं रखेंगे कि क्या पढ़ना है और कितना पढ़ना है तब आप पूरा सिलेबस कवर नहीं कर पाएंगे विराम। जब आप एक अंतराल की पढ़ाई पूरी कर लें कॉमा तो कुछ मिनट का समय यह जांच करने में लगाएं कि आपने समय का कितना सदुपयोग किया विराम। अगर आपको लगे कि समय का सदुपयोग नहीं हुआ तो उसके कारण का पता लगाएं और उसमें सुधार करते हुए समय का सदुपयोग सुनिश्चित करें विराम। अपने लिए दैनिक कॉमा साप्ताहिक और मासिक आधार पर अलग अलग कार्य सारणी बनाएं विराम। समय सारणी तैयार करते समय यह बात भी ध्यान में रखें कि आपको रात में सात से आठ घंटे सोने के लिए चाहिए और पढ़ाई के दौरान भी।
बीच बीच में नियमित विश्राम मिलना चाहिए विराम। अपनी दीवार पर रूटीन बोर्ड ज़रूर रखें विराम। नोटिस बोर्ड पर एक ईयर प्लानर कॉमा उस पर परीक्षा के विषयों और तिथियों को चमकदार रंग से चिन्हित करें विराम। दैनिक आधार पर नोट बनाने के लिए एक डायरी ज़रूर साथ रखें विराम। पढ़ते समय कहीं कोई बिंदु महत्वपूर्ण लगे तो उसे नोटबुक में लिखते चलें विराम। महत्वपूर्ण जानकारी को हाईलाइट करने के लिए हाईलाइट पेन का इस्तेमाल करें विराम। दोस्तों, मुझे आशा है कि आप लोगों को हमारे वीडियो पसंद आया है। दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर कीजिए। और दोस्तों, आप लोग अगर हमारे यूट्यूब चैनल पे नए हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि प्रतिदिन आपको नई नई डिक्टेशन मिल सकें। थैंक यू दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।